ये वीडियो आपकी लाइफ को ट्रांसफॉर्म कर सकता है। अगर आप जो भी चीज़ मैं शेयर करने वाला हूँ उसको अच्छे से अप्लाई करें, डेली अप्लाई करें, लंबे टाइम तक अप्लाई करें। एंड इससे क्या होगा ना, आप आपको खुशी ढूंढनी नहीं पड़ेगी, आप खुश ही रहोगे। तो पूरा वीडियो ज़रूर देखना, सही बोल रहा हूँ, ज़रूर देखना यार। तो नमस्कारम दोस्तों, मैं हूँ Ritik Kesarwani, आप देख रहे हैं Ritik Kesarwani, जहाँ पे मैं बहुत सी चीज़ें शेयर करता रहता हूँ आप सबके साथ, specifically related to books, related to books and my life. तो वीडियोस आप ज़रूर चेक करें, तभी आपको अंदाज़ा लगा कि वो जो कंटेंट है जो मैं शेयर कर रहा हूँ वो आपके लिए कितना वैल्यूबल हो सकता है। एंड उसके बाद सब्सक्राइब भी कर ही सकते हैं आप। Okay, so let's start the video. तो आज मैं आपके साथ एक स्टोरी शेयर करने वाला हूँ from the book the monk who sold his Ferrari by Robin Sharma. अब ये बुक मैं आपको रेकमेंड करूँगा, there will be a link in the description box to buy this book, but इसका 50% कंटेंट जो है As a Man Thinketh वाली बुक से है, as a man thinketh by James Allen. तो उसमें क्या है ना, उसमें ऐसा है कि मेथड्स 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 बताए जा रहे हैं, ऐसा हो जा रहा है, एंड इसमें स्टोरी वाइज बताया जा रहा है। So that is very different and very inspirational. That's why I recommend this book before As a Man Thinketh. So yeah, और एक बहुत ही अच्छी स्टोरी है जो आपको ये सिखाएगी कि being in the present moment is the most important thing and the most joyful thing. क्योंकि ये लाइन सुनिए आप, a mind in the present moment is the happiest mind. Deep ये लाइन है Lookin Inward by Swami Purnachaitanya नाम की बुक से, जिसका मैंने review डाल दिया, आप ज़रूर चेक कर सकते हैं। वो बहुत ही अच्छी बुक है, बहुत ही ज़रूरी बुक है आजकल के यूथ के लिए, सभी के लिए। तो ज़रूर चेक करें वीडियो एंड बुक भी। तो प्रेजेंट में रहना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है, जो कि आजकल लोग नहीं रहते। मैं खुद भी नहीं रह पाता बहुत ज़्यादा, अभी अभी थोड़ा <laughs> दो तीन दिन से हो पा रहा है, वो भी बहुत मुश्किल से, क्योंकि माइंड माइंड को दस दस बीस साल से वही आदत है ना कि इधर उधर घूमते रहो, पास्ट में जाओ, प्रेजेंट में नहीं रहो, उधर जाओ, फ्यूचर में सोचो, ऐसा सब कुछ चालू रहता है। तो प्रेजेंट तो भूल ही जाता हूँ मैं। तो अभी थोड़ा ला रहा हूँ प्रेजेंट में, और बहुत मुश्किल है, इतना आसान नहीं होता है। तो ये बुक में एक ऐसी स्टोरी है जिसमें क्या होता है ना, एक लड़का होता है, ये मच्छर, एक लड़का होता है जिसका नाम होता है पीटर। सॉरी कट करना पड़ा क्योंकि आवाज़ आ गया। तो वो एक ऐसा लड़का है ना जिसका नाम है पीटर। <laughs> वो ऐसा कुछ नया नहीं है, बट पीटर ऐसा लड़का है जो फ्यूचर में बहुत रहता है, मतलब उसका माइंड प्रेजेंट में नहीं रहता। वो जब क्लासरूम में रहता है अपने स्कूल के, वो सोचता है कि कब मैं गार्डन में जाऊंगा, खेलूंगा, एंड वही सब इमेजिन करता रहता है, एंड कुछ सुनता ही नहीं है।
सेम घर में भी जब वो घर पहुंचता है तब वो ये सोचता है कि कल फिर से स्कूल कब जाएंगे, कब वो सब होगा, इमेजिन करने लगता है। So this is the thing that he wants. And इसकी वजह से एक चमत्कार होता है। जब वो अपने गार्डन में सो सोया हुआ रहता है अपने घर के गार्डन में, तब एक लेडी आती है एंड उसको एक पत्थर देती है जिसमें धागा भी रहता है थोड़ा छोटा सा, गोल्डन धागा बोलते हैं उसको। एंड वो लेडी उसको ये बोलती है कि जब तुम इस धागे को थोड़ा सा खींचोगे ना तो आवर्स सेकंड्स में चले जाएंगे एंड तुम फ्यूचर में पहुंच जाओगे ऐसा। एंड थोड़ा और ज़्यादा खींचोगे तो दिन निकल जाएंगे, महीने निकल जाएंगे, साल निकल जाएंगे, ठीक है। एंड वो बच्चा तो मतलब उस मोमेंट में खुश, भाई ये क्या चीज़ है। तो पहले पहले तो भाई आवर्स निकल गए, हम पहुंच गए स्कूल में, चलो खेलने निकलते हैं, चलो बड़े हो गए, एडल्ट हो गए, चलो शादी हो गई, चलो अब बच्चे भी हो गए। तो ऐसे करते करते पूरी ज़िंदगी उसकी निकल जाती है एंड वो कुछ साठ साल का हो जाता है, बहुत फास्ट। समझ रहे हो आप कि मतलब इतने साल हम लोग जीने वाले थे, वो कुछ ही घंटों में उसका हो जाता है पूरा, एंड डेथ आने वाली होती है। एंड जब वो इसको रियलाइज़ करता है कि यार मतलब बहुत जल्दी नहीं आ गया हम लोग, डेथ डेथ आ गए ना मतलब, तो ये क्या हो गया। तो उसको लगा यार वो तो बहुत बेकार चीज़ हो गई यार, अभी तो हम मर जाएंगे, हमने ज़िंदगी जी ही नहीं, कुछ देखा ही नहीं, कुछ एक्सपीरियंस ही नहीं किया। तब उसको लगता है यार बहुत बेकार गिफ्ट था, बहुत। एंड फिर वो जब रिग्रेट कर रहा होता है तब फिर से वही लेडी आती है एंड उसको वापस से अपने बचपन में पहुंचा देती है। एंड वो ऑब्वियसली वो बोलता भी है कि प्लीज़ मुझे फिर से अपने बचपन में भेज दो, मुझे ऐसे नहीं जीना। और वो फिर से बचपन में जाता है जहाँ पे वो सो के उठता है एंड उसकी माँ एकदम you know energetic and जवान होती है, क्योंकि जब भी वो सिक्सटी साल का होता है फ्यूचर में, उसकी माँ बूढ़ी हो गई होती है, वाइफ भी, बच्चे भी अभी बड़े अपनी लाइफ बनाने में निकल जाते हैं। एंड जब वो वापस आता है तो उसको इतना अच्छा लगता है कि क्या बताऊँ। तो इसीलिए being in the present is the most important and the most joyful thing. And sorry for this rubbish cut.
बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ थी तो मैंने सोचा कट करके बता ही देते आपको। एंड अभी सोने का टाइम हो रहा है, सब सोने की तैयारी में है। एंड uh, मैं बोलना चाहता था कि याद कीजिए अपना कोई भी मोमेंट जिसमें आप बहुत खुश रहते हैं, वो चाहे खाने के टाइम पे हो कि आपका कोई फेवरेट खाना बना हो एंड आप खा खा रहे हो उसको, कोई गेम खेल रहे हो या फिर कुछ भी जिसमें आप बहुत खुश थे, याद कीजिए उस मोमेंट में आप पूरी तरह से आपका माइंड विथ you present में थे and that's why you had enjoyed that moment. नहीं तो अगर आप पास्ट में ही रहते हैं या फिर फ्यूचर में ही रहते तो आप एंजॉय बिल्कुल नहीं कर सकते थे। So that that is what I wanted to convey, because हम लोग जब क्रिकेट खेलते हैं, रोज़ खेलते हैं, तो अभी दो तीन दिन से हो नहीं पा रहा है क्योंकि सब लोग बिजी हो रहे हैं अभी। तो जब भी हम लोग खेलते हैं हम लोग कुछ सोचते नहीं है क्या होगा, क्या हुआ था, क्या होने वाला है, कुछ नहीं, हम लोग बस खेलते हैं। So that is the thing, you should remember that. अब ये मुझे तो पता है कि हम लोग बहुत ज़्यादा पास्ट एंड फ्यूचर में खेलते रहते हैं, हमारा माइंड को वो एक you know आदत लगी हुई है कि इधर जाओ, इधर जाओ, इधर जाओ, जो सामने है वो नहीं दिखता। It's a thing. तो इसके लिए एक बहुत ही अच्छा उपाय है जो मैंने फॉलो किया है दो दिन से, कि जब भी आप सुबह उठो तो मन में ये बोलो कि it can be my last day, it may be my last day on this planet, I may not wake up tomorrow. मैं पता नहीं कब ज़िंदा रहूँगा, कब मर जाऊँगा, मुझे पता नहीं। तो it can be my last day. So जब वो थॉट इंटेंस होता जाता है ना, तब आप एक सेकंड भी वेस्ट नहीं करते हो। आपको लगता है यार ये क्या चीज़ है, ये मुझे नहीं करना, मुझे एंटरटेनमेंट कंज्यूम नहीं करना, मुझे ये जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो पहले करनी है। सो आप बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करोगे अपना, एक डिसिप्लिन में आ जाओगे। ज़बरदस्ती नहीं, थोड़ा हाँ आपको प्रॉब्लम होगी क्योंकि माइंड एडिक्शन से भरा हुआ है ना, तो उसको थोड़ा टाइम लगेगा आने में, बट वो आ ही जाएगा। एक डेली प्रैक्टिस से ना, कम से कम एक महीना तो कीजिए आप, तभी आपको समझ में आएगा कि उसके रिजल्ट्स क्या हो सकते हैं। एंड दो दिन से मैं ऐसे ही चल रहा था एंड मुझे काफ़ी डिफरेंस समझ में आया कि मैं जो है <laughs> बहुत ज़्यादा कपिल शर्मा शो देखता था, मैं नाम लेना चाहिए कि नहीं पता नहीं, और बहुत एंटरटेनमेंट, फिर गेम खेलता था थोड़ा बहुत, फिर उसमें समझ लो दो घंटे तो चले ही जाएंगे मेरे दिन के। एंड अभी बिल्कुल नहीं, अफोर्ड ही नहीं कर सकता भाई। अभी मुझे पता नहीं ना मैं ये सेकंड में ज़िंदा हूँ, अगले सेकंड में मर जाऊँगा, You don't have any idea. तो ऐसा लगता है नहीं भाई मैं you know ऐसे फ्रस्ट्रेशन में मरना नहीं चाहता, या फिर ये काम करके मरना नहीं चाहता, एंटरटेनमेंट कंज्यूम करके मरना नहीं चाहता। ऐसा लगने लगता है। जो चीज़ आपको इम्पोर्टेंट है ना वही आप करोगे, क्योंकि आप मरने वाले हो। एंड से ही बता दो किसी की कोई गारंटी नहीं है, स्पेशली आजकल में, क्योंकि पैंडमिक चालू है। So it is a very important practice you should follow. आप फॉलो करेंगे, आपको रिजल्ट्स दिखेंगे। कमेंट सेक्शन में मुझे बताना ज़रूर कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा। मुझे फ्रैंकली बताऊँ तो मैं आज बहुत फ्रस्ट्रेटेड था थोड़ा, क्योंकि ना बहुत थॉट्स चल रहे थे, पास्ट प्रेजेंट कुछ समझ में नहीं आ रहा था। ऐसा लग रहा है कितना ये दिमाग इधर उधर जा रहा है, मैं वापस ला रहा हूँ फिर से जा रहा है, वापस ला फिर से जा रहा है। इतना मैं फिर फ्रस्ट्रेट हो गया एंड मैं जंक फूड खा लिया मैंने फिर, एंड फिर फिर से कपिल शर्मा शो देख लिया, मैं कुछ पंद्रह बीस मिनट देख लिया। तो वो एक था। तो फ्रैंकली बोलो तो इतना आसान भी नहीं होगा, बट अगर आपको एक खुशहाल ज़िंदगी जीनी है अपने फ्यूचर के लिए तो आप ज़रूर करेंगे एंड करना ही चाहिए, बहुत इम्पोर्टेंट है। तो बस आपने सुना ही होगा, खाना खाने का टाइम हो गया, साढ़े नौ हो गए। मिलते हैं इस संडे एक नई वीडियो के साथ, एक नए कंटेंट के साथ। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना एंड वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करना एंड आपके व्यूज़, आपके एक्सपीरियंसेस ज़रूर शेयर करना जो भी आपने एक्सपीरियंस किए हैं। हाँ, दूसरे वीडियोस भी चेक कीजिए यार, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। Thank you for watching, bye bye, good night.